Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज मैं आपको इस video में पुलिस में SI आप कैसे बन सकते हैं, SI का फुल फॉर्म sub inspector या हम कहें दरोगा आप कैसे बन सकते हैं या up nirikshak भी कहा जाता है, इसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगी। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है, वैसे SI kaise bante hai ये ज़्यादातर सभी लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी जो इसके बारे में जानकारी नहीं रखते हैं उनके लिए ये video है। और अगर आप जानना चाहते हैं तो video को एंड तक जरूर देखिएगा। मैं आपको इसमें एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, किस किस सब्जेक्ट्स को, टॉपिक को आपको कवर करना होगा एग्जाम के लिए, किस तरह से पूरा सिलेक्शन या फिजिकल क्या रहता है, सैलरी क्या रहती है, सारी जानकारी मैं आपको video में दूंगी। video को एंड तक जरूर देखिएगा। video स्टार्ट करने से पहले अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या आपने अब तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि notification आपको टाइम से मिल सकेगा। चलिए अब हम video स्टार्ट करते हैं और देखते हैं, जानते हैं कि इस पुलिस में अगर आप SI बनना चाहते हैं या sub inspector आप बनना चाहते हैं या हम दरोगा कहें तो आप किस तरह से बन सकते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे एलिजिबिलिटी के बारे में। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए sub inspector बनने के लिए। सो क्वालिफिकेशन अगर हम देखें तो आप ट्वेल्थ पास हैं। ट्वेल्थ पास के बाद आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होगा। किसी भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो आप sub inspector के लिए आवेदन कर सकेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे हाइट क्या होनी चाहिए। Sub inspector बनने के लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट रहती है। सो यहाँ पर फिजिकल मेजरमेंट में अगर हम हाइट देखें 167 सेंटीमीटर मेल के लिए, 152 सेंटीमीटर फीमेल के लिए होती है। ये जनरल कैटेगरीज के लिए है, रिजर्व कैटेगरीज में रिलैक्सेशन दिया जाता है। लेकिन ये जो फिजिकल मेजरमेंट है ये भी स्टेट वाइज अलग-अलग रहता है। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, जब इसकी notification आती है तो उसमें एक बार चेक कर लीजिएगा। अब हम देखेंगे एज क्या होनी चाहिए। सो यहाँ पर minimum age 18 year and maximum 28 year होती है जनरल कैटेगरीज के लिए। अगर आप रिजर्व कैटेगरीज से बिलोंग करते हैं तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाता है, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाता है। साथ ही अगर आप sub inspector के लिए आवेदन कर रहे हैं तो इसमें रनिंग भी मांगी जाती है। रनिंग का टेस्ट लिया जाता है, जो फिजिकल टेस्ट होता है उसमें। सो रनिंग आपका 5 किलोमीटर 25 मिनट में मेल के लिए एंड 2.5 किलोमीटर 15 मिनट में फीमेल के लिए रहता है। रनिंग, एज लिमिट या हाइट जो मैंने अभी आपको बताई वो स्टेट, अलग-अलग स्टेट में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। सो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, जब notification आता है एक बार उसमें कंफर्म कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। SI का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है। सो सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर 4 स्टेप में रहेगा आपका। जैसे कि फर्स्ट आपका रिटन एग्जाम होगा। जब आप रिटन एग्जाम क्लियर कर लेते हैं आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा। फिजिकल टेस्ट क्लियर करने के बाद आपका इंटरव्यू लिया जाएगा और उसके बाद अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो ट्रेनिंग दी जाती है।
सिलेक्शन प्रोसीजर में जैसे कि रिटन एग्जाम है, सो आपको किस किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, तो जो रिटन एग्जाम होगा उसमें आपका reasoning, general knowledge, quantitative aptitude, general science, current affairs, math, English, जो जनरली क्वेश्चंस आते हैं कंपटीशन एग्जाम में उसी टाइप से इसमें आते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे। सो ये टॉपिक्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं जिस पर आपको अपनी कमांड करनी होगी, स्ट्रॉन्ग करने होंगे, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको किए जाएंगे। साथ ही फिजिकल के लिए भी आपको तैयार रहना होगा। फिजिकल में जैसे कि मैंने रनिंग बताया, रनिंग आपको करनी होगी। इसके बाद लंबी कूद, ऊंची कूद, इस तरह से फिजिकल लिया जाता है। तो आपको फिजिकल भी अपनी अच्छी करनी होगी और इसके लिए आप किस तरह से तैयारी कर सकते हैं, तो sub inspector के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं, आप कोचिंग भी ले सकते हैं, कोचिंग चलती हैं। आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, आप सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। एक अच्छी सी बुक ले लीजिए और आप घर पर सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिजिकल पर आपको ध्यान देना होगा। रनिंग की आपको प्रैक्टिस करनी होगी, डेली आपको रनिंग करना होगा, क्योंकि ज़्यादातर जो कैंडिडेट होते हैं वो रिटन एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, लेकिन फिजिकल में वो क्लियर नहीं कर पाते हैं फिजिकल को। सो आपको फिजिकल पर अपना ध्यान देना होगा। फिजिकल डेली अगर आप SI के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपको डेली रनिंग करनी होगी। आप डेली रनिंग कीजिए, कम से कम दो घंटे तीन घंटे आप प्रैक्टिस कीजिए अपनी फिजिकल के लिए। रिटन एग्जाम के लिए आप इतना ज़्यादा टफ नहीं रहता है SI का, आप इजीली निकाल लेंगे, क्योंकि टफ रहता है लेकिन इतना नहीं है कि आप क्वालिफाई ना कर सकें। थोड़ा आप इसमें हार्डवर्क करेंगे तो क्वालिफाई हो जाएंगे, लेकिन ज़्यादातर कैंडिडेट फिजिकल में ही आउट होते हैं। सो फिजिकल पर आपको ध्यान देना होगा। अब हम बात करते हैं सैलरी की। सैलरी क्या रहती है, तो सभी स्टेट्स में SI की सैलरी अलग-अलग हो सकती है। मैं यहाँ पर आपको एवरेज बता रही हूँ, लगभग चालीस हज़ार पर मंथ सैलरी रहती है। किसी स्टेट में चालीस के अबव हो सकती है, इकतालीस, बयालीस या किसी किसी में नीचे भी, जैसे कि थर्टी नाइन, थर्टी एट इस तरह से हो सकती है। सो वो आप जब भी आवेदन करेंगे आपके नोटिफिकेशन में क्लियर हो जाएगा आपकी स्टेट में जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं सैलरी क्या है, लेकिन एवरेज सैलरी चालीस हज़ार के लगभग पर मंथ रहती है। सो friends, ये थी जानकारी पुलिस में sub inspector बनने की या SI या दरोगा बनने की। वैसे ये बहुत ही कॉमन टॉपिक था, सभी लोग इसके बारे में जानकारी है, सभी लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी कुछ कैंडिडेट हैं, कुछ स्टूडेंट हैं जो इसके बारे में नहीं जानते हैं, उनके लिए ये वीडियो था। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके।